2014 से पहले जो अर्थ वबस्ता दुनिया में दस्वे नंबर पर थी वो आज पांचवे नंबर पर पहुँच गई है 2014 से पहले गोटालों और ब्रस्टाचार का दौर था आज गरीब के हग का पूरा पैसा सीधे उसके खाते में पहुँच रहा है 2014 से पहले जो अर्थ वबस्ता दुनिया में दस्वे नंबर पर थी वो आज पांचवे नंबर पर पहुँच गई है देश का नागरिक बहुत दिन भूल नहीं सकता जब 2014 से पहले गोटालों और ब्रस्टाचार का दौर था गरीब का हग उस तक पहुँचने से पहले ही लूट लिया जाता था आज गरीब के हग का पूरा पैसा है सी धे उसके खाते में पहुँच रहा है साथियों सिस्टिम से लिकेज रुकने का एक पनणाम ये भी हुआ है कि सरकार गरीब कल्यान पर पहले से कहीं जादा खर्च कर पा रही है इतने बड़े पहमाने पर हुए इन्वेस्टमेंट ने भी देश के कोने कोने में रोजगार का निर्मान किया है जैसे एक उधारण कौमन सर्विस सेंटर का है 2016 के बार से देश के गाउं में पांच लाख नए कौमन सर्विस सेंटर बने प्रते कौमन सर्विस सेंटर आज कई कई लोगों को रोजगार दे रहा है यानि गाउं गरिब का कल्यान भी हुआ और रोजगार के मोके भी बने आप सभी कड़ी मेहनत से यहां तक पहुँचे है आगे भी आप सीखते रहने की प्रवुत्ति जारी रखे आपकी मदद के लिए सरकाम ने आउन लाइन लर्निंग प्रेटफॉर्म आई गॉड कर्मियोगी तयार किया है इस सुविधा का जादा से जादा लाब उठाने का प्रयास करे मैं आपको और आपके परिवार के लोगों को इस नई सफलता के लिए इस नई यात्रा के लिए अब सपनों को सिद्ध करने का एक उत्तम अवसर मिला है तब अनेक अनेक शुपकामनाई देता हूँ बहुत बहुत बधाई देता हूँ हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करे और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन को दवाई